प्राप केश्न अम्रा रेडियो वेव, अब क्या प्रोप्ल नहीं? जो रेडियो वेवी होती है ना रेडियो बेव वेव पॉम्मिनिकेशन में काम आती है TV, radio telecast है ठोफेटीयोय यह व्हुल्थवोन तो इसके लिए हमें यंटि ऑनवना चाहिए तो जब radio wave generate होती है तो antenna से generate होती है तो antenna की height निकाल नहीं हमें antenna की क्या height है तो माल लो ये अर्थ है this is the topic to find the height of the antenna माल लो ये अर्थ है ये radius RRR center है ये center है height of antenna कितने है H है ये R है और ये भी R है और जो signal है ये D distance है तो जो signal है वो D distance तक आ रहा है D distance, D distance, D distance क्योंकि signal सिर्फ यही नहीं आ रहा है signal हर तरफ जा रहा है अब problem ये है कि जो antenna signal send करेगा जो antenna signal send कर रहा है वो last जो receive होगा अर्थ पर यहां receive होगा क्योंकि इसके बाद लोग ने रहते आर्थ गोल हो जाती है और यहां तक signal पहुंच नहीं पाएगा तो यह आखरी पॉइंट है जहां पर signal receive होगा तो मान लो ये D distance है ये D distance है बस ये D तो यानि कि हम इतनी पावर सी signal generate करेंगे कि वो D radius में घूम जाए दी रेडियस में ये D radius है अब signal सिर्फ नीचे नहीं जाते होते signal हर तरफ जाते है वो अलग बात है कि लोग उपर रहते नहीं है लोग नीची रहते हैं तो ये signal आगी खराब जाते है आपका और signal जाएगा तो हर तरफ clear है यहां तक तो लोग सिर्फ यहां रहते हैं जो signal को क्या करेंगे receive तो signal का radius क्या होगा इसमें D radius होगा तो अगर आप इसमें right angle triangle ने ये वाला ये right angle triangle है इस right angle triangle में total distance कितना है H plus R ये कितना है R ये कितना है D तो Pythogarist लगाओ H plus R का square is R का square plus D का square ये आपने लगा दिया Pythogarist ये रहा इसे open करो R plus H का whole square को open करेंगे तो R square H square 2RH is equal to R square plus D square R square से R square cancel तो आपके पास ये time बच गई ये time आ गई अब radius of earth क्या होता है 6400 km बहुत बढ़ा और H क्या होता है उसके सामने बहुत चुटा तो इन दोनों term में से इस term को neglect कर दो तो आपके पास neglect करके ये term बचती गए और under root लेने के पाद ये आएगा तो ये box में डालो this is the radius of the signal D तो D क्या था signal का radius clear है यहां तक तो signal का radius का है under root of 2 HR where H is the height of antenna clear है यहां तक अब जो signal है वो goal circle में जाएगा signal जो है circle में जाएगा तो कितना area cover करेगा pi D square D की value यहां से यहां put करके answer आ गया यह क्या अगया area of the signal covered अब हम लोग क्या करते हैं अर्थ के ऊपर population density नाम की चीज है कितने लोग रहते हैं कितने area में रहते हैं तो signal area में गया कितने area में गया इतने area में गया तो इस area को अगर मैं population density से multiply कर दूं तो population density का मतलब amount of population per unit area को area से multiply करूंगा तो क्या जाएगी population covered तो इस तरीके से population covered की value आती है and यह जो formula है calculating the height of the antenna h and d is the radius of the signal कैसे करना है question what should be the height of transmitting antenna अगर radius given है अब यह signal का radius को क्या लिखते हैं d तो यह signal का क्या है radius अब मैंने आपको formula क्या करवाया अभी d का formula क्या करवाया था under root of कितना 2r h आपको क्या निकालने height of the antenna squaring कर दो तो d square is equal to 2r h यह h is equal to d square divided by 2r तो आपको इस question में d पता है आपको radius of earth पता है height of antenna can be calculated समझ में आ रहा है कैसे formula यूज करने है और अब वो कह रहा है कि अगर आप एक बाद d आपको d तो पता ही है क्या निकालने है अगर population density 1000 है हजार लोग km2 में रहते हैं तो कितने लोगों ने signal को receive किया यह बताओ तो पहले आप height निकाल लो फिर एरिया निकाल लो एरिया signal का क्या है pi d square pi d square को population density से multiply कर दो तो आपके पास amount of क्या जाएगी population तो idea समझ में आ रहा है कि कैसे इस question को करने है जैसे यह नहीं करना है यह करना है tv tower has a height of 100 meter अब tv tower की जो height यह क्या given है h given है तो h की value कितनी given है 100 meter how much population is covered by tv broadcast if average population density is given तो कितने लोगों ने इस tv को देखा अगर आपको h given है तो आप at least d तो निकाल ही सकते है कैसे d का formula क्या होता है under root of 2 आ रहे है तो यह पता है यह पता है तो d आ गया d आ गया तो क्या आ गया signal का area आ गया signal को area को population density से क्या कर देना है multiply तो क्या जाएगी amount of population तो idea समझ में आ रहे है कि height of antenna और population density के question को कैसे handle करना है हलांके NCIT में आने का chance कम है बट फिर भी competition में मैंने इसके उपर question दिखा हुआ है height of antenna पे ठीक यहां तक भी div पहें दूँने दूठ सुपट आप झायाँ झाल झाल